हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग, नमस्कार। 5 मई 2022 और the Hindu news analysis में आपका स्वागत है। अगर आप इस newspaper की पीडीएफ को डाउनलोड करना चाहते हैं तो आपको मिलेगी Telegram पर, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा। इन केस लिंक काम नहीं कर रहा तो सीधा parivartan ias Academy Telegram पर टाइप करेंगे, वहां से आपको चैनल का लिंक मिल जाएगा और पीडीएफ को डाउनलोड कर लीजिए। इसके अलावा आप इंस्टाग्राम पे भी जुड़ सकते हैं, जिसका लिंक भी Telegram लिंक के ठीक नीचे आपको देखने को मिलेगा। एक जानकारी मैं दे दूं आपको वीडियो शुरू करने से पहले, दो दिन कल और आज ये वीडियो थोड़ा डिले आएगा क्योंकि इसमें टाइमिंग का इश्यू है, लेकिन कल से यानी 5 मई से ये वीडियो समय पर 6 बजे ही आएगा, अपडेट किया जाएगा और कंप्लीट वीडियो होगा। आज भी वीडियो की जो लेंथ है थोड़ी छोटी रखी जाएगी क्योंकि टाइमिंग का एक इशू है। सबसे पहले बात करेंगे फ्रंट पेज पे जो मेन न्यूज़ डिस्कशन करी गई है, भारत का जो एक्सपोर्ट और इम्पोर्ट के बीच में जो गैप है वो कहीं ना कहीं आपको देखने को मिलेगा, उसको बोला जाता है डेफिसिट या ट्रेड डेफिसिट आप बोल सकते हैं। इसके बारे में डिस्कस करेंगे। यहाँ पर मेंशन किया गया कि भारत ने अप्रैल में एक्सपोर्ट जो किया है पूरी दुनिया को जो प्रोडक्ट, वो 38 बिलियन डॉलर का है, लेकिन फिर भी हमारा डेफिसिट इंक्रीज हो रहा है। ऐसा क्यों हो रहा है उसके बारे में बात करेंगे। और इसके अलावा यहाँ पर ये बात की जा रही है कि आउटबाउंड जो शिपमेंट स्लिप ये कहीं ना कहीं उसमें कमी आई है एज कंपेयर टू मार्च 2022 के लेवल पर। किन किन आइटम्स को हम लोग इंपोर्ट करते हैं, क्या क्या चीज़ें हम बाहर भेजते हैं, उसके बारे में थोड़ा सा हमें पता होना चाहिए। फॉर एग्जांपल यहाँ पर बताया गया इंडिया का जो मर्चेंडाइज एक्सपोर्ट रोज ये 24% इसमें इंक्रीज हुआ, बट अगर हम बात करते हैं इंपोर्ट की तो ये 27% इंक्रीज होकर 58 बिलियन डॉलर हो गया है। यानी अगर आप इनके बीच में गैप देखेंगे 58 से, से अगर आप 38 माइनस करेंगे तो लगभग 20 बिलियन डॉलर का जो ट्रेड डेफिसिट है वो केवल एक मंथ में आपको देखने को मिलता है। अब ये ट्रेड डेफिसिट क्या होता है इसको मैं आपको साधारण शब्दों में समझा देता हूँ। फॉर एग्जांपल अगर आप अपने मान लेते हैं कि आप एक काम करते हैं, कोई बिजनेस करते हैं, ठीक है, जिसमें और दूसरा जैसे पहले बार्टर सिस्टम होता था कि आप सौ रुपये की चीज़ ले रहे हैं, ठीक है, आप सौ रुपये की उसको दे रहे हैं, आप एक सौ बीस की खरीद रहे हैं, तो जो बीस रुपये आप एक्स्ट्रा खरीद रहे हैं तो ये क्या होगा, ट्रेड व्यापार में घाटा है, यानी आप लोग इंपोर्ट ज़्यादा कर रहे हैं, एक्सपोर्ट कम कर रहे हैं। मैंने एग्जांपल दिया था चाइना का रिसेंट में कि चाइना और इंडिया के बीच में 2021-22 में जो ट्रेड हुआ था वो 125 बिलियन डॉलर से भी ज़्यादा हुआ था, जिसमें से 97 पॉइंट समथिंग कुछ परसेंटेज है, एग्जैक्ट याद नहीं है, 97 से ऊपर हमने इंपोर्ट किया है। अगर आप 125 में से 97 हम इंपोर्ट करते हैं और उसके बाद 27 के आसपास अगर हम एक तरीके से एक्सपोर्ट करते हैं तो जो 97 माइनस 27 करेंगे तो ये होगा ट्रेड डेफिसिट, यानी दोनों के बीच में जो घाटा होगा।
अब बात करते हैं क्या-क्या चीज़ हम एक्सपोर्ट करते हैं। पेट्रोलियम प्रोडक्ट यानी पेट्रोल से बहुत सारे प्रोडक्ट बनाए जाते हैं, वो हम एक्सपोर्ट करते हैं, उसका नंबर इंक्रीज हुआ है। इंजीनियरिंग गुड्स इंक्रीज हुई है। जेम्स एंड ज्वेलरी ये बहुत इंपॉर्टेंट सेक्टर है, बट इसमें हम लोग एक तरीके से लैक कर रहे हैं, कमी हो रही है। अभी आपको याद होगा इंडिया और यूनाइटेड अरब अमीरात के बीच में एक फ्री ट्रेड एग्रीमेंट हुआ है। ये माना जाता है कि इस फ्री ट्रेड एग्रीमेंट का यूएई के कॉन्टेक्स्ट में इस सेक्टर में जेम्स एंड ज्वेलरी में बहुत ज़्यादा मदद मिलने वाली है। इसके बाद यहाँ पर बताया गया कि मोस्ट इंपॉर्टेंट कमोडिटीज़ के अंदर अगर हम बात करते हैं किन चीज़ों का सबसे ज़्यादा इंपोर्ट करते हैं, पहले ये होता था कि गोल्ड, पेट्रोलियम प्रोडक्ट सबसे ज़्यादा होते थे, लेकिन अब कोल और कोकिंग कोक, कोकिंग कोल जो है ये कहीं ना कहीं इंक्रीज हो रहा है, कोयला इंक्रीज हो रहा है। इसके अलावा एक तरीके से कोकिंग कोल उसका नंबर इंक्रीज हो रहा है। और अगर आप देखेंगे ओवरऑल इसमें ग्रोथ में काफ़ी इंक्रीमेंट हुआ है। पहली बात तो जो कोयला है ये अगर आप रिसेंट में देखेंगे अभी तो थोड़ा सा नॉर्मल हो रही चीज़ें, कोयले की शॉर्टेज अलग अलग थर्मल पावर प्लांट्स में, अलग अलग राज्यों में पावर कट्स का होना, तो ये चीज़ें कहीं ना कहीं इंडिकेट करती। दूसरा, यूक्रेन और रशिया के वार का जो इम्पैक्ट है वो जो इंपोर्ट डिपेंडेंट कंट्री है खासकर फ्यूल और एनर्जी को लेकर, उन पर बहुत ज़्यादा पड़ता है। फॉर एग्जांपल इंडिया में मैं आपको बता देता हूँ, ट्रेड डेफिसिट अगर इंक्रीज होगा तो हमारी करेंसी के ऊपर इम्पैक्ट करेगा, करेंसी की वैल्यू पर इम्पैक्ट करेगा। दूसरा, करंट अकाउंट डेफिसिट पर नुकसान पहुंच जाएगा, ठीक है। इसके अलावा अगर हम इंपोर्ट पर बहुत ज़्यादा डिपेंडेंसी रखते हैं तो कहीं ना कहीं एक निर्भरता रह जाती है कि ये इस तरीके से होगा। और पावर कट्स का होना ये डायरेक्ट और इनडायरेक्ट लिंक करता है, क्योंकि देश के अंदर कोयले के भंडार तो है, लेकिन जो अच्छी क्वालिटी का जो कोयला होता है या कोकिंग कोल, इनकी शॉर्टेज है। आपको याद होगा 2013-14 के आसपास एक सवाल पूछा था UPSC ने कोकिंग कोल को लेकर ही। अगर आप रीचेक करेंगे 2011 टू 2021 तक आपको इस तरह की चीज़ें मिलेंगे। पेट्रोलियम एंड क्रूड है, इलेक्ट्रॉनिक गुड्स है, हालांकि गोल्ड में गोल्ड का नंबर आपको यहाँ पर देखने को नहीं मिलेगा, लेकिन गोल्ड भी इम्पोर्टेड एक आर्टिकल है। इसके अलावा यहाँ पर एक्स्ट्रा जानकारी दी गई है कि इंडिया का जो एक्सपोर्ट है 38.19 बिलियन डॉलर था अप्रैल 2022 में, और ये ईयर और ईयर बेसिस पर बात करें तो 24.2% इंक्रीज देखने को मिला। बट मार्च में हमने जो एक्सपोर्ट किया था वो किया था 42.2 बिलियन डॉलर, ठीक है, उसमें कमी आई है। मैं रिपीट कर रहा हूँ, ये जो नंबर मेंशन किए गए ये नंबर UPSC सीएससी 2023 या 22 के लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, मंथली डेटा है, अवॉइड इट, जस्ट अंडरस्टैंड करिए कि कंसेप्ट क्या है, कि रीजंस क्या रहे इस पूरे सिनेरियो के बीच में। इसके अलावा बताया गया कि भारत का जो गुड्स का ट्रेड डेफिसिट है वो 200 बिलियन डॉलर के आसपास कहीं ना कहीं क्रॉस कर रहा है 12 मंथ्स के अंदर। इससे पहले हमने देखा था कि भारत का जो 2021-22 में जो ट्रेड था ये था टोटल हमने एक्सपोर्ट किया 420 बिलियन डॉलर, इंपोर्ट किया 612 बिलियन डॉलर और टो, टोटल जो डेफिसिट था वो था 192 बिलियन डॉलर के आसपास। ठीक है, यानी 192 बिलियन डॉलर हमने एक्स्ट्रा इंपोर्ट किया है और इसका मतलब ये है कि हमें एक तरह पैसा देना पड़ेगा। और जब भी ट्रेड होता है तो सिलेक्टेड करेंसीज के अंदर ही मोस्टली होता है। फॉर एग्जांपल डॉलर डोमिनेट करता है, तो इसका इम्पैक्ट क्या होता है, फॉरेक्स रिजर्व पर इम्पैक्ट पड़ता है, करंट अकाउंट पर पड़ता है, करेंसी की वैल्यू पर पड़ता है। इंपोर्ट अगर बहुत ज़्यादा इंक्रीज होगा तो बहुत सारे एरियाज़ के अंदर ये इंडिकेट करता है, इम्पैक्ट करता है। इसके अलावा बताया गया कि इन सब चीज़ों से क्या होता है कि हायर कमोडिटी प्राइसेस हमें देखने को मिलते हैं, फॉर एग्जांपल रशिया यूक्रेन कन्फ्लिक्ट की वजह से, तो ये भी कहीं ना कहीं एक इश्यू है और उसके बारे में डिस्कशन किया गया है। अब एक सवाल आप लोगों से, जब हम बात कर रहे हैं करंट अकाउंट डेफिसिट की, जब हम बात कर रहे हैं फॉरेक्स रिजर्व की, तो आप लोगों को नीचे कमेंट करना है कि जो करंट अकाउंट डेफिसिट है ये बेसिकली होता क्या। हमने ट्रेड डेफिसिट पढ़ा, अब आप नीचे मेंशन करेंगे कि करंट अकाउंट डेफिसिट इसका मतलब क्या होता है। डेफिसिट बहुत टाइप के होते हैं, डेफिसिट का मतलब घाटा, प्राइमरी डेफिसिट हो सकता है, करंट अकाउंट डेफिसिट हो सकता है, फिस्कल डेफिसिट हो सकता है, रेवेन्यू डेफिसिट हो सकता है, अलग अलग टाइप के प्राइमरी या बजटरी डेफिसिट हो सकता है, बहुत तरह के डेफिसिट होते हैं। आपको करंट अकाउंट डेफिसिट क्या होता है, दूसरा फॉरेक्स रिजर्व के अंदर कौन कौन से कंपोनेंट को इंक्लूड किया जाता है, ये आप नीचे कमेंट करेंगे। दो क्वेश्चन पहले पेज पर आप लोगों के लिए। इसके अलावा बहुत कोई पर्टिकुलर न्यूज़ तो नहीं है, लेकिन यूनाइटेड स्टेट के अंदर एक डिबेट हो रही है। डिबेट ये हो रही क्या अबॉर्शन को एक फंडामेंटल राइट के रूप में देखा जाता है कि क्या अबॉर्शन करवाना एक फंडामेंटल राइट्स है, इसी चीज़ को लेकर एक डिबेट वहाँ पर है। अगर आप भारत में एक तरीके से अबॉर्शन के बारे में देखते हैं तो इसमें बहुत सारे रूल्स एंड रेगुलेशंस भी है। और दूसरा आ, कुछ पर्टिकुलर केसेस में अबॉर्शन को लेकर अभी आ, आपको एक तरीके से प्रॉपर जो प्रोसीजर होता है, लीगल प्रोसीजर, वो फॉलो करने के बाद ही परमिशन मिलती है। तो इस तरह के डिबेट होते हैं फंडामेंटल राइट्स को लेकर। हमारे यहाँ पर जब हम फंडामेंटल राइट्स के बारे में बात करते हैं, आर्टिकल 12 टू 35 तक बात करते हैं पार्ट 3 के अंदर, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। फंडामेंटल राइट UPSC 2022 के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आ, बहुत सारी चीज़ें डिबेट में हैं। जब हम कल इसके बारे में डिस्कशन कर रहे थे तब एक फंडामेंटल राइट के बारे में डिस्कशन हुआ था आर्टिकल 21, और उसमें मेंशन किया गया था कि भाई जो फंडामेंटल राइट्स जैसे वैक्सीनेशन लगवाना नहीं लगवाना, ये इंडिविजुअल चॉइस है, आप उसको फोर्स नहीं कर सकते। अगर आप फोर्स करते हैं तो ये उसके फंडामेंटल राइट नंबर आर्टिकल 21 का वायलेशन होता है। तो आप चीज़ों को इंटरलिंक करिए, सवाल आपसे पूछे जा सकते हैं।
इसके बाद पेज नंबर एट जो टेक्स्ट एंड कॉन्टेक्स्ट का आता है, इसमें कोई पर्टिकुलर न्यूज़ तो नहीं है, जस्ट एक टेम्परेचर को लेकर एनालिसिस किया गया अलग अलग मंथ्स में कितना टेम्परेचर रहा कितना नहीं। इस तरह की न्यूज़ आप सेल्फ स्टडी से पढ़ सकते हैं अपने तरीके से, क्योंकि टेम्परेचर आप देखेंगे जो इंडिया के बारे में रेड दिखा रहा है, ये खतरनाक लेवल का एक टेम्परेचर है और इसमें जम्मू एंड कश्मीर में थोड़ा नॉर्मल, बाकी पूरे देश में टेम्परेचर एक अलग कैटेगरी के अंदर दिखाता है। और गर्मी बहुत ज़्यादा हो रही है, दूसरा लाइट्स के कट हो रहे थे पिछले दिनों में, ये सब चीज़ें जो है वो इंडिकेट करती है और इम्पैक्ट हो रहा है हीट वेव को लेकर। एक डिबेट जो टॉपिक हो रहा है वो हीट वेव, यानी जो गर्मियों के मौसम में लू जिसको बोलते हैं हिंदी में, हीट वेव के इम्पैक्ट को ऑब्जर्व करने के लिए इवन इस चीज़ को लेकर भी डिबेट है कि इसको डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट के अंडर कंपनसेशन के लिए भी इस को कहीं ना कहीं ऑथराइज़ किया जाए और इसको लेकर पर्टिकुलर कानून होने चाहिए। इसके बाद पेज नंबर टेन पर दो इंपॉर्टेंट टॉपिक है। सबसे पहले मेंशन किया गया कि Supreme Court not to decide on deferred political entry of official. देखिए ये टॉपिक इसके बारे में डिस्कशन करता है कि जो ऑफिसर होते जो ब्यूरोक्रेट्स होते हैं और उसके बाद वो पॉलिटिकल पार्टी को ज्वाइन करते हैं, तो इसको लेकर सुप्रीम कोर्ट पर्टिकुलर क्या ओपिनियन रखता है, या सुप्रीम कोर्ट के सामने एक रिट पिटिशन फाइल करी गई कि आप इसके बारे में क्या डायरेक्शन देते हैं। तो सुप्रीम कोर्ट ने बताया कि पहली बात तो ये है कि पॉलिटिकल एंट्री ऑफ ऑफिशियल को रोकने के लिए या पॉलिटिकल एंट्री के लिए कोई रूल रेगुलेशन बनाने की जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है, ये रिस्पॉन्सिबिलिटी रिस्पॉन्सिबिलिटी जो है वो लेजिस्लेचर की है। अगर आप भारत के संविधान में भी देखेंगे, पावर का जो सेपरेशन की जब हम बात करते हैं, चाहे वो लेजिस्लेटिव हो, जुडिशरी हो या एग्जीक्यूटिव हो, जो पावर एक तरीके से कानून बनाने की जो अथॉरिटी वो है लेजिस्लेचर के पास, तो लेजिस्लेचर कानून बनाएगा। तो ये यही बताया गया और इसको लेकर बताया गया जो कूलिंग ऑफ का जो पीरियड है ये डिसाइड करेगी लेजिस्लेचर, यानी विधायी विधान पालिका संसद, इसके बारे में इसी चीज़ को लेकर बताया गया। सुप्रीम कोर्ट के जो स्टेटमेंट है वो हम पढ़ेंगे। इस चीज़ को लेकर डाउट नहीं किया जा सकता कि जो सिविल सर्वेंट्स होते हैं ये highest ethical standard of integrity and honesty को मेंटेन करते हैं, पॉलिटिकल न्यूट्रलिटी को मेंटेन करते हैं और फेयरनेस एंड इम्पार्शलिटी जो है वो अपनी ड्यूटीज के दौरान डिस्चार्ज करते हैं, फंक्शन करते हैं। लेकिन कई बार ऐसा होता है कि जो रिट पिटिशन में जो बोला गया कि भाई बहुत सारे ऐसे ऑफिसर होंगे जो पॉलिटिकल पार्टी ज्वाइन करते हैं, तो क्या वो फेवर कर सकते हैं किसी एक पॉलिटिकल पार्टी के पर्सपेक्टिव में इलेक्शन लड़ने के लिए। तो इस तरह के चार्जेस को लेकर जो पिटिशन फाइल करेगी सुप्रीम कोर्ट ने उसी पर एक अपना ओपिनियन दिया, चार पेज का ऑर्डर दिया कि भाई सिविल सर्वेंट जो है लाइबल है, अगर ऐसा एक तरीके से वॉयलेशन करेंगे तो उनके अगेंस्ट स्ट्रिक्ट एक्शन लिए जा सकते हैं under the All India Services Conduct Rules of 1968। ठीक, इसके बाद यहाँ पर बताया गया कि वो एथिक्स के बेसिस पर काम करते हैं, कोई डाउट नहीं है कि सिविल सर्विस मेंटेन करते हैं हाईएस्ट एथिकल स्टैंडर्ड को, और उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी भी है कर्टेसी, अकाउंटेबिलिटी और transparency, transparency, integrity, impartiality, neutrality, transparency and honesty और नॉन नेगोशिएबल। ये जो वर्ड्स इस्तेमाल किए गए हैं जीएस पेपर एथिक्स फोर में काफ़ी इंपॉर्टेंट है और इसमें वर्ड्स के साथ कैसे इंटरकनेक्ट कर सकते हैं। जीएस पेपर फोर को अगर आप मेंस में देखेंगे तो उसमें एक तो वर्ड्स के बारे में हमारी ऑब्जर्वेशन क्या है, कैसे हम इंटरप्रेट करते हैं उन वर्ड्स को, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो उसको आप ध्यान रखेंगे। इसके अलावा इस पिटीशन को डिसमिस किया गया कि भाई कानून वानून बनाएगी सरकार, हमारी जिम्मेदारी है नहीं, वो आप कानून बनाएं। और ये जो चीज़ें हैं इसको लेकर क्लैरिटी डेफिनेटली होनी चाहिए कानून के अंदर भी कि अगर कोई ब्यूरोक्रेट मान लेते हैं कि ज्वाइन करना चाहता है पॉलिटिकल पार्टी को, तो क्या ऐसा नहीं कि आज रेजिग्नेशन दिया कल ज्वाइन कर ली, तो एक डाउट होगा उसकी इंटीग्रिटी पे कि भाई क्या वो किसी पॉलिटिकल पार्टी को पर्टिकुलर फेवर कर रहा था, ये सारी चीज़ें भी हो सकती है, इनको लेकर भी डिबेट है। तो इसी चीज़ को लेकर ये पिटीशन थी जिसको डिस्मिशन किया गया कि भाई इसका डिसीजन लिया जाएगा लेजिस्लेचर के पर्सपेक्टिव से। इसके बाद यहाँ पर बात की जा रही है सेडिशन लॉ को लेकर। सेडिशन यानी राजद्रोह, देशद्रोह जिस कानून को बोलते हैं। इसमें डिस्कशन और डिबेट ये हो रही है कि भाई गवर्नमेंट चाहती है एक केस चल रहा है और उसके पाँच मई को हियरिंग होने वाली है और ये फाइनल हियरिंग भी हो सकती है, सुप्रीम कोर्ट करेगी। क्या ये कानून सही है, क्या ये कानून गलत है, क्या इस कानून को सुप्रीम कोर्ट शट डाउन कर सकती है, इसी चीज़ को लेकर डिबेट है। तो यहाँ पर सेक्शन वन टू फोर ए के बारे में बात हो रही है कि यूनियन गवर्नमेंट चाहती है कि भाई थोड़ा समय दिया जाए हमें अपना रिप्लाई विप्लाई करने के लिए, क्योंकि इसमें समय लगेगा ऐसी चीज़ों को लेकर। चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया के सामने जो जो बेंच लीड की जा रही है चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया के द्वारा, वो केस को हियर करेंगी। सत्ताईस अप्रैल को सरकार ने कह दिया तो ठीक, दिक्कत नहीं है, तीस अप्रैल या एक मई तक हम एफिडेविट दे देंगे। लेकिन बाद में बोला कि नहीं भाई एफिडेविट नहीं दे पाएंगे क्योंकि हमने तो डिसीजन ले लिया है, लेकिन जो कॉम्पिटेंट अथॉरिटी है, जो इसके लिए अथॉरिटी है, वहाँ से क्लियर होने में टाइम लगेगा। हालांकि सुप्रीम कोर्ट का ये क्लियर डायरेक्शन है कि भाई फर्दर एडजर्नमेंट नहीं होगा, फर्दर इसको डिले नहीं किया जाएगा, फैसला तो सुनाया जाएगा। और इसको लेकर वेरियस एक तरीके से डिबेट हो रही है। इवन बहुत सारे लोग बोल रहे हैं कि भाई लिबर्टीज़ को क्रश किया जा रहा है इसके थ्रू, जो सेक्शन वन टू फोर ए के थ्रू, यानी लोग इवन क्रिटिसिज्म को कहीं ना कहीं इंडियन पिनल कोड के अंदर जो सेक्शन वन टू फोर है, यानी लोग क्रिटिसिज्म को या पर्सनल लिबर्टीज़ को कहीं ना कहीं दबाने की कोशिश कर रहे हैं, इसको लेकर डिबेट है। Even chief justice of India ने बोला था कि ये एक तरीके से लॉ जो है वो ब्रिटिश या कॉलोनी पीरियड के अंदर इस्तेमाल किया जाता था। खासकर दो एग्जाम्पल भी दिए थे, बाल गंगाधर तिलक और महात्मा गांधी। तो ये जो कानून है जब हम डिबेट कर रहे हैं इसको लेकर भी डायरेक्ट और इनडायरेक्ट सवाल हो सकते हैं। फॉर एग्जांपल मैं आपको बताता हूँ, दो हज़ार इक्कीस में एक सवाल आया था जुडिशियल कस्टडी को लेकर, ठीक है, जुडिशियल या मजिस्ट्रेट कस्टडी या पुलिस कस्टडी को लेकर इस तरीके का एक सवाल था। ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था।
क्योंकि आपको याद होगा तमिलनाडु के अंदर एक ड्यूओ थे, यानी फादर और सन, उनको उनकी पुलिस कस्टडी के दौरान डेथ हो गई थी, तो काफ़ी ज़्यादा हाईलाइट हुआ था वो टॉपिक। तो सवाल इस तरीके से भी हो सकते हैं। Be ready for the question. आप बेसिक के साथ इंटरलिंक करिए Current Affairs को, तब आपके लिए गेम चेंजर होगा। इसके बाद बात करेंगे पेज नंबर 11 पर। पेज नंबर 11 पर हम बात करते हैं इंडिया एंड डेनमार्क के रिलेशन को लेकर। भारत के प्राइम मिनिस्टर जो है इस टाइम पे थ्री नेशन की विजिट पर है, और थ्री नेशन के विजिट के बारे में हालांकि हमने पहले डिस्कशन किया है, लेकिन मैं फिर से आपको बता दूं, सबसे पहले इंडिया के प्राइम मिनिस्टर जाते हैं जर्मनी के अंदर, और जर्मनी के बाद डेनमार्क के अंदर इंडिया के प्राइम मिनिस्टर जाएंगे। यहाँ पर बायलैटरल डिस्कशन भी होगा और नॉर्डिक कंट्रीज़ की मीटिंग भी होगी। India Nordic summit second number पर हो रही है 2022 में ये, इससे पहले 2018 में पहली समिट हुई थी। और इसके बाद भारत के प्रधानमंत्री जाएंगे फ्रांस की कैपिटल सिटी पेरिस के अंदर, और थ्री नेशन की विजिट है टू टू फोर मई, यानी आज उनका ये लास्ट दिन भी होगा। डेनमार्क के बारे में एक सवाल पूछूंगा, पहले मैं इसको कंप्लीट कर लेता हूं कि पूरा सिनेरियो क्या है, पूरा अब तक की अपडेट क्या है। इंडिया एंड डेनमार्क ने क्या इंपॉर्टेंट रिलेशन को लेकर कैसे एक तरीके से फंक्शन कर सकते हैं, कैसे दोनों काम करेंगे एक साथ, इसको लेकर डिस्कशन करेंगे। जितने भी नॉर्डिक कंट्रीज़ हैं, ये माना जाता है ग्रीन एनर्जी, रिन्यूएबल एनर्जी, इन सोर्सेज के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आपने डेनमार्क, स्वीडन, नॉर्वे, फिनलैंड, इन कंट्रीज़ के बारे में जब भी आप सुनते हैं तब आपने देखा होगा कि ये कंट्री बहुत सारे इंडेक्सेस के अंदर भी टॉप पे रहती है। इंडिया डेनमार्क ने ये अनाउंसमेंट किया है कि ग्रीन स्ट्रेटजिक पार्टनरशिप को स्ट्रेंथन करेंगे, मजबूत करेंगे। ग्रीन स्ट्रेटजिक पार्टनरशिप में ओवरऑल जो ग्रीन हाइड्रोजन है, रिन्यूएबल एनर्जी, इन सब एरियाज़ पर फोकस करने वाले हैं। और इसके अलावा आप यहाँ पर देखेंगे ये है डेनमार्क की प्राइम मिनिस्टर मेटे फ्रेडरिक्सन, और इसके अलावा भारत के प्राइम मिनिस्टर कोपेनहेगन, जो कि इनकी कैपिटल सिटी, यहाँ पर ये पूरी की पूरी विजिट हुई है। इसके अलावा इसमें हाइड्रोजन है, रिन्यूएबल एनर्जी है, वेस्ट वाटर मैनेजमेंट है। कई बार क्या होता है, डायरेक्ट क्वेश्चन होते हैं कि भाई वेस्ट वाटर मैनेजमेंट को लेकर डिस्कशन करिए, तो आप एग्जाम्पल करेंगे, कोट करेंगे, इसको बोला जाता है ब्रांडिंग ऑफ द आंसर. मैं आपको एग्जाम्पल देता हूँ। फॉर एग्जाम्पल, जैसे एक रेहड़ी वाला चाय बेचता है ओपन में, तो उसकी कीमत मान लेते हैं दो सौ रुपये के जी है। वही चाय अगर एक शॉप वाला प्रॉपर पैक करके देता है तो भाई वो ढाई सौ की हो जाएगी। चाय सेम है, ब्रांडिंग कर दी है। इसके बाद मॉल के अंदर जाएगी तो उसमें प्रॉपर उसको सजाया गया शीशे के अंदर, तब वो उसकी वैल्यू जो है इंक्रीज की जाती है। यानी चीज़ें सेम रहती है, आप ब्रांडिंग करेंगे उसको, उसको कहीं ना कहीं अट्रैक्टिव करेंगे, यानी एक जो पढ़ने वाला उसको लगे कि डिफरेंट लिखा गया है, तो उससे आपको नंबर भी इंक्रीज होंगे। इसके अलावा यहाँ पर ये बताया गया कि हमारे डिस्कशन के अंदर बहुत सारे एरियाज़ के अंदर हमने डिस्कशन किया। फॉर एग्जांपल रिन्यूएबल एनर्जी है, हेल्थ है, पोर्ट्स है, शिपिंग है, सर्कुलर इकोनॉमी है, वाटर मैनेजमेंट, इन एरियाज़ के अलावा दोनों कंट्रीज़ अलग अलग इश्यूज़ पर, फॉर एग्जांपल ग्रीन शिपिंग है, एनिमल हस्बेंड्री एंड डेयरिंग है, water management, energy, culture exchange, इन सब एरियाज़ को लेकर डिस्कशन किया गया। इंडियन डायस्पोरा बड़ी संख्या में यूरोपियन कंट्री में रहता है तो वहाँ से भी बातचीत करी। और एक इंटरेस्टिंग चीज़ ये है इस पूरे सिनेरियो में कि भारत ने एक एंटी माइक्रोबियल रेजिस्टेंस के अगेंस्ट एक जो कोलेब्रेशन है उसको ज्वाइन किया है, कंफर्म किया है कि जो डेनिश इनविटेशन है international centre for anti microbial resistance solution as a mission partner Bharat ने इसको ज्वाइन किया है। ठीक है, अब आप लोगों के लिए सवाल है, सवाल ये है कि आपको नीचे कमेंट करना, पहली बात तो डेनमार्क किन किन कंट्री से अपनी बाउंड्री शेयर करेगा। सेकंड क्वेश्चन जो इसी से अटैच है, जो नॉर्डिक कंट्री हमने बात करी, हालांकि कुछ कंट्रीज़ के बारे में मैंने बता भी दिया, बट फिर भी जितनी भी नॉर्डिक कंट्री हैं वो कंट्री कौन कौन सी है उनके नेम आप नीचे कमेंट सेक्शन में मेंशन करेंगे। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, अगले पेज में प्रवेश करते हैं, देखेंगे क्या इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। ठीक है, यहाँ पर पर्टिकुलर अगर पेज नंबर ट्वेल्व पर बात करेंगे तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट न्यूज़ तो नहीं है, लेकिन एक जो राइट हैंड साइड आपको इंडेक्स देखने को मिलेगा वो है प्रेस फ्रीडम इंडेक्स, जिसके अंदर इंडिया की रैंकिंग 150 आउट ऑफ 180 है। और ये रिपोर्ट, ये इंडेक्स जो पब्लिश किया जाता है रिपोर्टर्स सेंस फ्रंटियर्स के द्वारा, और world press press freedom index इसको बोला जाता है। भारत की रैंकिंग 150 आउट ऑफ 180। तो इसको लेकर हमेशा डिबेट होता है कि क्या भारत में जो प्रेस की फ्रीडम है उसको लेकर एक वो एनवायरनमेंट जो होना चाहिए वो एनवायरनमेंट नहीं है, तो इसको लेकर एक डिबेट है। तो इसी के बारे में भी यहाँ पर भी मेंशन किया गया है। और यह बताया गया कि बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो ड्रेकेनियन लॉज के थ्रू या फिल्मी स्टाइल में लोग एक दूसरे की हत्या कर देते हैं, खुद ही कानून के संरक्षक बन जाते हैं। तो प्रेस की फ्रीडम जो है इंटीग्रल पार्ट है और फंडामेंटल राइट भी आर्टिकल 19 के अंदर, तो इसी कॉन्टेक्स्ट में डिबेट होता है। और हालांकि भारत में भारत सरकार कई बार जो इस तरह के इंडेक्सेज होते हैं उनको डिनाई करते कि एक्चुअल पिक्चर जो है वो प्रेजेंट नहीं करते। इसके बाद आगे बढ़ेंगे पेज नंबर पेज नंबर थर्टीन जो कि वर्ल्ड अफेयर है, दुनिया में इस टाइम पे क्या चल रहा है। देखो दुनिया में पर्टिकुलर एक होती न्यूज़, एक होती एग्जाम रिलेटेड न्यूज़, दोनों में डिफरेंस है। तो पर्टिकुलर कोई ऐसी न्यूज़ नहीं जो अट्रैक्ट कर पाएगी एग्जाम के पर्सपेक्टिव से, लेकिन बेसिक बेसिक जो चीज़ें चल रही है, फॉर एग्जांपल श्रीलंका के अंदर इकोनॉमिक क्राइसिस है, तो भारत ने पहले भी असिस्टेंट वहाँ पर प्रोवाइड कर, अभी भी कहा कि भाई 200 मिलियन डॉलर की हम आपको एक्सटेंड करेंगे, लोन फैसिलिटी प्रोवाइड करेंगे, यानी आप तेल लीजिए, दुनिया से तेल पर दिक्कत हो रही है। इसके अलावा सोमालिया, यहाँ पर अटैक हुआ। ये कंट्री जो है अगर आप सोमालिया को ऑब्जर्व करेंगे तो अफ्रीकन कंट्री है, बिल्कुल हॉर्न ऑफ अफ्रीकन कंट्री है। और सोमालिया को पहले माना जाता था कि ये कंट्री जो पायरेसी होती है, पायरेसी मतलब जो समुद्र में डकैतियाँ डालते हैं, उस कॉन्टेक्स्ट में जाना जाता था। लेकिन एक चीज़ आप देखेंगे, आप इस पूरे अफ्रीकन कॉन्टिनेंट को देख लीजिए, आप इस पूरे वेस्टर्न एशियन कंट्रीज़ को देख लीजिए, जिन कंट्रीज़ में पॉलिटिकल लीडरशिप वीक होगी वहाँ पर आप देखेंगे कि एक तो सिविल वॉर बहुत ज़्यादा है, दूसरा अफ्रीकन कॉन्टिनेंट में तो आप पाएंगे कि जो ट्राइबल्स कम्युनिटीज़ है यहाँ पर, या दो इम्पोर्टेंट ट्राइब है मान लेते हैं, उनके बीच में आपस में लड़ाई हो रही है पावर को लेकर। इसके अलावा मिलिट्री रूल बार बार आ जा रहा है, तो ये पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी एक बड़ा फैक्टर है अफ्रीकन कंट्रीज़ में, जिसकी वजह से यहाँ पर स्टेबिलिटी नहीं हो पा रही है। दूसरा, इन्वेस्टमेंट कैसे होगा अगर स्टेबिलिटी नहीं होगी, और फिर यहाँ पर पावर्टी का एक बड़ा रीज़न है। इसके अलावा यूरोपियन कंट्रीज़ में भी एक डिबेट हो रही है। फॉर एग्जांपल स्लोवेकिया और हंगरी ये चाहते हैं कि भाई जो तेल पर सैंक्शन लगाने का एफर्ट्स कर रहा है यूरोपियन यूनियन, इसका इम्पैक्ट बहुत ज़्यादा पड़ने वाला है इन कंट्रीज़ पर भी। हमने थोड़े दिन पहले पढ़ा था कि यूरोप की मोस्टली कंट्री डिपेंड करती है रशियन रशिया से ऑयल और गैस के लिए। अगर गैस को एकदम से बंद कर देंगे और तो दिक्कत होगी। रशिया इनके सामने एक बड़ा चैलेंज पेश कर रहा है कि भाई अगर गैस खरीदनी है तो आप खरीदेंगे किसके अंदर, रूबल के अंदर। ऐसा रशिया क्यों कर रहा है? रशिया की इंटेंशन बहुत क्लियर है कि अगर रूबल के अंदर ट्रेड होगा तो रूबल की डिमांड बढ़ेगी, और रूबल की डिमांड बढ़ेगी तो करेंसी की वैल्यू इंक्रीज हो जाएगी, और करेंसी की अगर वैल्यू इंक्रीज हो जाती है तो ये सैंक्शन जो है वो कोई मायने नहीं रखते, कोई इंपॉर्टेंस नहीं होगी इनकी, अगर ये इनकी डिमांड करेंसी की लगातार बढ़ती है। इसके अलावा कोई पर्टिकुलर इन्फॉर्मेशन यहाँ पर नहीं है। और अगर मैं एग्ज़ाम पर्सपेक्टिव से बात करूँ तो बिजनेस सेक्शन में भी डे टू डे की जो इन्फॉर्मेशन होती है उस तरह की इन्फॉर्मेशन आपको देखने को मिलेगी, जो डायरेक्ट लिंक करे, हिट करे C S C 2022-23, उस तरह की इन्फॉर्मेशन नहीं है। फिलहाल आज के इस वीडियो में इतना ही, और कल मिलेंगे। और मैं आपको एक जानकारी दे दूं कि सुबह छः बजे कल से अपडेटेड होगा ये पूरा का पूरा वीडियो, और जो भी हमारा मैक्सिमम थर्टी मिनट्स तक का जो टाइमिंग है या उससे बियॉन्ड भी हो सकता है, डिस्कशन करेंगे। फिलहाल इतना ही, और जो सवाल पूछे गए हैं रिक्वेस्ट करूंगा कि सभी उसके अंदर पार्टिसिपेट करें, प्रॉपर एंगेजमेंट हो, ताकि आने वाले टाइम में हमें भी एक कॉन्फिडेंस आएगी, हमें और ज़्यादा मेहनत करनी है। धन्यवाद, जय हिंद।